लखी सराइ जिले के वलीपूर का लाल मिथुन कुमार जोकी 11 नमबर को पंच तत्व में विलिन हो गया जिले के युवाओं ने उनकी आत्मा के शांती और सरधान देने के लिए शाम को कैंडल मार्च निकाला जिसमें जिले के विभिन परतिनी दिने भी भाग लिया करहिया कुमार, अमोल कुमार, स्रीदाम कुमार, हर्यों कुमार, गरुब कुमार एवं अन्य युवाओं की अगवाई में सकंडल मार्च को निकाला गया अभी हम है वलीपूर गाउं में जो लखी साजीला के पढ़िया परखन के अंदर आता है बीते ग्यारह दिसंबर छट के दूसरे दिन, ग्यारह नमंबर छट के दूसरे दिन यहाँ सियाई सप के हेड कॉंस्टेवल मिथुन कुमार, जो की पंच तत्त में बिलीन हो गए इतने बी निवासी है वह है, वह सभी आये हुए हैं यह पर अभी उनके सम्मान के लिए केंडल मार्च निकाले हैं इतना मने बताता है इसका कोई सब्ची नहीं है इतना सक्लीप है पूरे दियारा चेतर में पूरे दियारा छेतर में पूरे लोग मायूस है इस घटना से बीते दिन लखी सरे जिला ने अपना तीन लाल खो दिया है एक बेगुसरे मेरी सिरंजन थे और जो की पिपरिया से रिलेटेड थे और एक रामपूर से थे आज वलीपूर में जो घटना के आरा तरीक हुआ इस तीनों के लिए यह बहुत दुखदाई है यह सहीद हुए है और अब इससे पर देश की सेवा कर रहा है उसका दुख जाना अचानक यह समझ रहे हैं बहुत बड़ा अपूर्ण छती है जी बिलकुल मिध्विन कुमार सच में जुबा का एक इस गाउं के लिए एक सिंबॉ अज पुरा उलीपूर दियारावासी अस लाल को खोया है यहां की मिट्टी यहां की हवाएं बिलक रही है फूट फूट पूट के रो रही है हांथ को हाथ नहीं सुझ रहा है ना सूरज का पता लगता है ना चान्द का क्योंकि जब मिट्टी से सुर्ज अनों की हवा में कुजर जाती है निकल जाती है तो चिराघ घत्म हो जाते हैं दिए बुझने लगते हैं तो हर जगा मातम ही दिखती है मैं इतना ही चाहता हूँ हम जुबा फिर भी देश के खातिर हम लोग सदय तत पर रहेंगे जुबा के हम यही Raspberry करेंगे सारे जुबाओं से कि मिथून कुमार के परिवार अपना घर जैसा माने और हर पल हर बक हम जुबावासी उनके परिवार के साथ हाथ से हाथ कदम से कदम मिला कर चलें ताकि हर उनके मां के लिए सामने में मिथून दिखाई दे ताकि उन मां के लिए आंख से आंसु बहना रुक जाए जाए नारा लगाओ कोई नारा लगाओ भारत माता की जाए